नमस्कार। आज मैं हीरोन फार्मूला क्लास नाइन्थ में चैप्टर नंबर ट्वेल्व एनसीईआरटी का है और किसी किसी मतलब बोर्ड में ये एट क्लास में या सेवन्थ क्लास में पढ़ाया जाता है। आइए देखते हैं हीरोन फार्मूला क्या है। हीरोन फार्मूला जो है बहुत सिंपल सा चीज है। बुक में देखिए, this is a Heron formula. Heron formula मतलब हीरोन ने एक ट्रेंगल लिया, राइट एंगल ट्रेंगल या other triangle, but here I can explain only right angle triangle. Right angle triangle means this is a right angle triangle. A angle is a right angle, this is a B angle, this is a C angle. Understand? अब हीरोन ने क्या किया था कि इस ट्रेंगल का इन्होंने एरिया निकालने के लिए फार्मूला निकाला। तो एरिया निकालने के लिए A R area of triangle, area of triangle equal one by two into base into height. समझ में आया? अब आप बोलेंगे सर एरिया ऑफ ट्रेंगल तो मालूम है, वन बाई टू हमें मालूम है, what is base what is height. तो ट्रेंगल का जो नीचे वाला पोर्शन होता है, जैसे यहाँ पे B C, B C is a base, height here height is this, here height is this, understand. यहाँ पे हाइट ए हुआ। तो इस triangle A B C, triangle A B C का एरिया जो होगा क्या होगा, one by two, B C क्या है, बी बेस है, तो यहाँ पे into B C, B C G, B C की जगह कुछ अगर दिया है वैल्यू ट्वेल्व सेंटीमीटर, फिफ्टीन सेंटीमीटर या पंद्रह या अठारह सेंटीमीटर, तो आप वहां पे लिख देंगे ना, बी सी जी, बी सी की, बी सी की जगह पे क्या लिख देंगे, पंद्रह। उसके बाद हाइट, हाइट एच है, एच की जगह फाइव सिक्स एट कुछ दिया रहेगा, आप उसको लिख लेंगे। तो यहाँ पे हाइट की जगह आप क्या लिखेंगे, यहाँ डी लिख देंगे, ए डी हुआ। समझ में आया? ये है एरिया ऑफ ट्रेंगल। अब आप बोलेंगे कि अगर हमें हाइट नहीं मालूम है तब, हाइट नहीं मालूम है तब, तब कैसे करेंगे? तो साइड तो मालूम होगा ही हमें, क्या साइड हमें मालूम होगा। अब साइड जैसे A B, B C, A C, ये साइड है, बी एंगल के सामने का साइड बी, ए एंगल के सामने का साइड ये टोटल स्मॉल ए, यानी यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस स्मॉल ए, और सी एंगल के सामने का साइड ए हुआ, ये स्मॉल सी हुआ। समझ में आया? अब इसका एरिया निकालने के लिए पेरीमीटर निकाल के उसका हाफ कर देते हैं, जिसे हम सिंबल एस से डिनोट करते हैं। S is half of total perimeter. S equal हम लिखेंगे A plus B plus C by two. That means A B angle A के सामने का A distance, B A distance, C A distance, यानी टोटल पेरीमीटर हुआ ट्रायंगल का, उसको हाफ कर देंगे। ये हुआ S. S is the semi perimeter of the triangle. समझ में आया? हाँ। अब, अब area of triangle, area of triangle equal root में एस। एस क्या है? Semi perimeter, means A plus B plus C तीनों ट्रायंगल के साइडों का सम करके हाफ कर देंगे, वो एस है। एस फिर ब्रैकेट में S minus A, S minus B, S minus C कर देते हैं। ये फार्मूला हो गया एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने का, जब आपको बेस एंड हाइट नहीं मालूम हो, केवल साइडेड मालूम हो, तो आप ये फार्मूला लगा के एरिया निकाल सकते हैं। अगर उसका साइड यानी बेस मालूम है और हाइट मालूम है तो ए वाला फार्मूला लगाएँगे। अगर हमको केवल साइड मालूम है, उसका हाइट नहीं मालूम है, तो हम ए वाला फार्मूला लगाएँगे। आइए हम अब आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं। जैसे किताब में आपके दिया गया है, हम उसको लेते हैं। वेरी सिंपल क्वेश्चंस, क्वेश्चंस है, उसको समझिए। एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल, ट्रायंगल के साइडेड दिए गए हैं। ट्रायंगल क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रायंगल ए बी सी है, क्या है? ए बी सी एक ट्रायंगल है।
ए के सामने की जो ए है वो किसके इक्वल है, 40 सेंटीमीटर के ना, 40 सेंटीमीटर या 40 मीटर ऐसे। ये आपका ए के सामने की एंगल ए के सामने की साइड ए बोला जाता है। एंगल बी के सामने की साइड बी बोला जाता है, बी इक्वल 24 सेंटीमीटर दिया गया है। और एंगल सी के सामने का साइड ए बी हुआ, इसको सी बोला जाता है, सी इक्वल 32 सेंटीमीटर दिया गया है। इस तरह से समझ में आ गया। ये एक triangle A B C D है जो दिया गया है, इसका पूछा है कि एरिया फाइंड कीजिए। अब इस ट्रेंगल का एरिया निकालने के लिए सबसे पहले हमने आपसे बताया था कि एस निकालते हैं। एस क्या है, perimeter A plus B plus C by two, A plus B plus C by two कर देंगे, मीन्स सेमी पेरीमीटर। ए की वैल्यू 40 प्लस बी की वैल्यू 24 प्लस सी की वैल्यू 32 प्लस करके हम 2 से डिवाइड कर देंगे। इसको पहले प्लस कर लेते हैं, two four six zero six three two five और फोर नाइन बाई टू। अब 2 से काट देंगे, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, इतना सेंटीमीटर। मीन्स ये क्या आ गया, सेमी पेरीमीटर। समझ में आ गया। अब हमें area of triangle, area of triangle निकालना है तो हम फार्मूला जानते हैं क्या, एस ब्रैकेट में S minus A, S minus B, S minus C. ये फार्मूला कौन सा, जिसमें साइडेड दिया गया है। इसमें क्या नहीं दिया गया है, हाइट नहीं दिया गया है, बेस नहीं दिया गया है, इसलिए हम ये फार्मूला यूज करते हैं। एस की वैल्यू कितना आई, 48, ब्रैकेट में 48 minus A 40, 48 minus B 24, 48 minus C 32। लिख दिया, दिखाई दे रहा है, हाँ समझ में आ रहा है, हाँ जहां न समझ में आए कमेंट में कह के बत बोलिएगा, हम हर एक चीज समझाने की कोशिश करेंगे आपको। अब ये देखिए रूट ये 48 अपनी जगह पे, अब 48 में से 40 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, एट। शाबाश। फोर्टी एट में से ट्वेंटी फोर निकालेंगे कितना आएगा? ये तो जस्ट दुगना है, तो यानी ट्वेंटी फोर आ जाएगा। समझ में आ रहा है ना? फोर्टी एट में से थर्टी टू निकालेंगे कितना आ जाएगा? सिक्सटी। आया समझ में? हाँ। अब कितना सिंपल लग रहा है। अब देखिए ये रूट है, अगर इसको हम एक्सप्लेन करके रूट से बाहर निकालने का फार्मूला आप लोग पिछले कक्षाओं में पढ़ चुके होंगे, अगर नहीं जानकारी है तो हम यहाँ भी बताने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पेयर बनाते हैं। जैसे इसको क्या लिख सकते हैं, फोर्टी एट को एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो क्या लिखेंगे six into eight into A वाला एट ऐसे, ये हिंदी में आठ छक अड़तालीस, ये अड़तालीस को मैंने ऐसे लिख लिया। चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं, अब देखिए छह चौक चौबीस, ऐसे छह चौक चौबीस, क्यों? क्योंकि ए छह ए छह पेयर बन जाएगा, ए एट पेयर बन जाएगा रूट से बाहर करने के लिए। अब इसको क्या लिख सकते हैं, इसको चार चौक सोलह, तो चार चौक, तो ये चार, ये सोलह को मैं एक चार लिखा, एक चार और लिख लेता हूँ, ठीक। ये देखिए ये पेयर बन गया, इसका ये पेयर बन गया, इसका ये पेयर, आप लोग समझिए। अब ये छः बाहर इंटू ए एट बाहर इंटू क्या बाहर, ये फोर बाहर, ये रूट से बाहर हो गए, रूट यहाँ बना लेते हैं, ये रूट से बाहर हो गए, बचा क्या, ये फोर, फोर को टू इंटू टू लिख लेते हैं, तो ये टू भी बाहर हो जाएगा, जैसे सब बाहर हुआ, ठीक। Six into eight into four into two, ये हुआ रूट से बाहर इतना सेंटीमीटर, ऐसे जब मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए आठ छक अड़तालीस और ये चार दूनी आठ, अड़तालीस में हम आठ का मल्टीप्लाई कर देंगे, आठ छक आठ टाइम चौंसठ कहीं चार हासिल लगा छः, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस छः, बत्तीस छः अड़तीस, इतना सेंटीमीटर। ये क्या हुआ, एरिया ऑफ ट्रेंगल, समझ में आया, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया हर समय उसका यूनिट स्क्वायर में लिखा जाता है। अगर आपको समझ में आ गया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और एक थंब का सिंबल जिसे लाइक कहते हैं वो जरूर कीजिए। हम इसी के साथ दूसरा स्टेप बताएंगे दूसरे फार्मूला में।